चलिए, जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम तुषार है, cgpsc knowledge hub किसी यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग फिर से हिंदी भाषा का एक लेक्चर लेकर आ रहे हैं, संधि और संधि–विच्छेद। इस पे हम लोगों ने लास्ट क्लास में स्वर संधि को पूरा देखा था, आज पे हमारा रहेगा व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ऐसा करने के बाद संधि का टॉपिक आपका पूरा कवर अप हो जाएगा। हम लोग रूल्स बताते जा रहे हैं, कुछ एग्जाम्पल्स कर रहे हैं, एग्जाम में जो भी चीजें आएंगी इसी से रिलेटेड आएंगी, आपको आसानी से बन जाएगा यदि आप रूल्स को फॉलो करते हो। तो सीधा हम लोग बढ़ेंगे आज व्यंजन संधि की तरफ। तो व्यंजन संधि में क्या बोलता है देखिएगा, व्यंजन का व्यंजन से या फिर व्यंजन का स्वर से या स्वर का व्यंजन से मेल होने पर होने वाले परिवर्तन को व्यंजन संधि कहते हैं। देखिएगा, समझिएगा, जब हम लोग स्वर संधि की बात करते थे, जैसे हम लोग बात कर रहे थे, एक हमारा पूर्व पद होता है, एक उत्तर पद होता है। पूर्व पद का अंतिम अक्षर देखते हैं और उत्तर पद का हम लोग पहला अक्षर देखते हैं। मतलब पहले वाले जो शब्द है उसका आखिरी अक्षर देखेंगे, आखिरी वाला जो शब्द है उसका पहला अक्षर देखेंगे। इन दोनों का यदि मेल होता है इसी को बोलते हैं संधि। स्वर संधि में क्या था, यहाँ पर भी स्वर होता था और यहाँ पर भी स्वर होता था, स्वर का स्वर से मेल होता था तो वो स्वर संधि कहलाती थी। बट यदि व्यंजन संधि की बात करेंगे तो यहाँ पर आपका व्यंजन हो सकता है, इधर भी व्यंजन हो सकता है, तो आपका व्यंजन संधि है। इधर आपका स्वर है और इधर आपका व्यंजन है तो भी व्यंजन संधि है। अगर आपका इधर व्यंजन है और इधर स्वर है तब भी आपका व्यंजन संधि होगा। मतलब यदि हम लोग बात करें पूर्व पद या उत्तर पद, दोनों में यदि कोई भी एक वर्ण व्यंजन आता है तो वो जनरली व्यंजन संधि कहलाता है। ध्यान रखिएगा इस चीज को। अगर हम लोग वर्ण विचार में जाते हैं तो स्वर और व्यंजन को हम लोगों ने पहले भी क्लासीफाई किया था, अभी भी प्यार से कर लेते हैं। तो जैसे अगर आप देखोगे तो इसके ऊपर के जितने दिख रहे हैं ये स्वर है हमारे, अ आ इ ई उ ऊ री ए ए ओ और औ, ये हम लोग क्या बोलते हैं स्वर। इसके अलावा अनुस्वार होता है अंगा और आहा, आप जानते होंगे। इसके बाद यदि बात करेंगे क से प तक, ये हमारे क्या है स्पर्श व्यंजन है। बाकी अंतस्थ होता है और ऊष्म होता है। ऐसे करके आपको व्यंजन देखने को मिलेंगे। स्पर्श व्यंजन में आपको याद आ रहा होगा कंठ, तालव्य है ना, मूर्धा, इस तरीके से हम लोग पढ़े थे। तो ये सारे आपको देखने को मिलेंगे। जैसे क है, क ख ग घ अंगा। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा सीक्वेंस, ये पहला होगा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इनको पंचमाक्षर बोलते हैं। सिमिलर च च वर्ग का पहला, छ दूसरा, ज तीसरा, झ चौथा, इया जो है आपका पांचवा। इसको याद करने की आवश्यकता है। अगर आप लोग स्कूल में के जी वन अच्छे से नहीं पढ़े हो, एक बार दोबारा इसको याद करिएगा, तब व्यंजन संधि के नियम समझ में आते हैं। तो देखिए वैसे ही बता रहे हैं, व्यंजन संधि के अनेक नियम होते हैं। व्यंजन संधि को समझने के लिए वर्ण विभाजन को समझना अत्यावश्यक है। किस प्रकार से विभाजित हुआ है वो, हमारी वर्णमाला ऐसी नहीं कि कहीं पे भी वर्ड डाल दिया है, हर एक चीज सिस्टमेटिक तरीके से डली हुई है और उसी के हिसाब से रूल आते हैं। तो ये याद रखिएगा, स्वर कौन से है, व्यंजन कौन से है, कौन सा कौन से सीक्वेंस में है, उसके बाद आपको आसानी से समझ में आएगा। अदरवाइज नहीं आता, एग्जाम्पल आप करते जाइएगा, आपको चीजें रूल समझ में आने लगेंगे। चलिए।
जैसे सबसे पहला रूल हम लोग समझते हैं, तो पहले रूल को हम लोग बोलते हैं एक तीन का नियम। एक तीन का नियम है, समझिएगा क्या बोलता है। यदि किसी वर्ग का पहला वर्ण, मतलब क, च, ट, त या प, यही होता है हमारे वर्ग का पहला वर्ण, यदि कोई स्वर या व्यंजन के साथ मिले तो पहले वर्ण के स्थान पर अपने ही वर्ग का तीसरा हो जाएगा। मतलब अगर क के बाद कोई स्वर आता है, च के बाद कोई स्वर आता है, ट के बाद कोई स्वर आता है या व्यंजन आता है, ट के बाद कोई स्वर या व्यंजन या प के बाद कोई स्वर या व्यंजन आता है, तो वो ग, ज, ड, द, ब इसमें बदल जाएगा। जो भी आपका पहला व्यंजन था, मतलब जो भी पहला व्यंजन था, पहला वर्ण, वो आपका तीसरे वाले में चले जाएगा। जैसे देखिएगा दिक का, देखिए जैसे क और ग, ये क्या हो जाएगा, आधा ग ग। ऐसी क के साथ यदि ई मिला तो ग हो जा रहा है, याद रखिएगा। देखिए आधा होगा, है ना, जैसे ग के साथ ई, क के साथ ई मिलता तो आधा ग प्लस ई की मात्रा जो है वो आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, गी। ऐसी दिक, दिक में जहाँ पे क और ग था तो क और ग में आपको आधा ग बना और पीछे वाला पूरा रहेगा। याद रखिएगा कन्वर्सन किसका होगा, केवल पहले वाले का, क का ग में बदलना या क का ई में बदलना, यही आपका है। जैसे देखिए क का ग में बदलना, ये आपको क्या देखने को मिलेगा, ये बदलते हुए। जैसे देखिएगा दिक प्लस गज, दिक प्लस गज, यहाँ पर देखिए क है, ओके, क आपका व्यंजन से मिला तो क किसमें बदलेगा, ग में बदलेगा, आधा ग में बदला, इसको सपोर्ट करने के लिए स्वर नहीं था तो क्या हो गया, ये गज जुड़ गया, दिग्गज। जैसे वाक धन जाल, तो देखिए वाह है, क किसमें बदला, ग में बदला, जाल एज इट इज आ जाएगा। ऐसी तत् धन रूप है ना, तो त देखिएगा किसमें बदलेगा, द में। देखो जैसे अगर आप लिखते हो त तराजू को, थ थन को, द धवात को, तो त का द में बदलना, पहले का तीसरे में बदलना, यही है एक दिन का नियम। जैसे देखिएगा वाक प्लस ईश, अब ये क किसमें बदलेगा, ग में बदलेगा, सपोर्ट करने के लिए बड़ी ई की मात्रा थी तो वो हो गया वागीश। ओके, कंफ्यूज मत होइएगा। देखिए सदाणी जैसे है, सत धन वाणी, ओके, तो त जो है वो द में बदला, ओके, स जो है वो द में बदला, आपका बन गया, और व जो है आ गया, तो सदवाणी या सदाणी, इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। जैसे दिगंबर है, कैसे हो जाएगा, दिक प्लस अंबर, तो दिक प्लस अगर अंबर हम लोग लिखते हैं तो क जो है आपका बदला किसमें, ग में, और अंगा की मात्रा, तो ये हो गया दिगंबर। ऐसी जगदीश है, जगत प्लस ईश, क्या हो जाएगा, जगत प्लस ईश, तो जगत लिखोगे और ईश लिखोगे तो त जो है वो द में बदलेगा, जगदीश। अंजत है ना, अंत प्लस जत, इस तरीके से आपका हो जाएगा अंजत, अंत जुड़ेगा है ना, अज प्लस अंत करके आप अगर जाओगे तो बन जाएगा। जैसे ज है वो रहेगा अच प्लस अंत, अच प्लस अंत करेंगे तो च जो है वो ज में बदल जाएगा और अ अंक की मात्रा जुड़ जाएगी, तो अजंत हो गया। चिदानंद वैसी हो जाएगा, चित्त प्लस आनंद चिदानंद, भगवत भक्ति तो भागवत प्लस भक्ति, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो याद रखिएगा क का ग में बदलना, च का ज में बदलना, ट का ड में, ट का द में और प का ब में, ये आपका सीक्वेंस में आएगा। अगर सीक्वेंस याद है आसानी से बन जाएगा, अदरवाइज ये सारी चीजें याद आपको करना है। व्यंजन संधि के उदाहरण है, ये पहला रूल होता है एक तीन का नियम। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक तीन के बाद हमारे पास दूसरा नियम आता है जिसको हम लोग बोलते हैं एक पांच का नियम, एक पांच का नियम क्या बोलता है देखिएगा, यदि क च ट त प मतलब व्यंजन का अगर आपका पहला वर्ण है उसके बाद यदि न या म आए तो क च ट त प के स्थान पर अपने अक्षर का पांचवा हो जाएगा, अपने वर्ण का। जैसे जो क है वो अंगा में बदल जाएगा, है ना, च जो है ईया में बदल जाएगा, त जो है वो अड़ा में बदल जाएगा। इस तरीके से आपको देखने को मिलने वाला है। क च ट त प के बाद यदि न या म आता है तो क च ट प के स्थान पर अपने स्थान पांचवा वर्ण हो जाएगा। जैसे देखिएगा वाक धन में, याद रखिएगा इधर न या म आना जरूरी है, ओके, इधर न या म आना जरूरी है। तो वाक प्लस मैं क्या हो गया, वांगमय, है ना। उत धन नयन, त के बाद क्या आता है, त वाले वर्ण में आखरा आधा ना, तो उन्नयन। चट धन मुख, षणमुख, देखिए ड़ हो गया। उत धन मिलित, उन्मिलित। अप धन मय, अम्मय, ये ध्यान रखिएगा पहले का पांचवें में बदलना। पहले के पांचवें में बदलने के लिए क्या शुरुआत में चाहिए, आप इधर याद रखोगे पहला वर्ण रहेगा और इधर न या म रहेगा, तब ये आपका एक पांच का नियम लगेगा। ओके, तो पहला वाला जो है पांचवें में बदल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा नियम आता है, यदि स्वर के बाद प्रथम अक्षर आपका अगर स्वर रहता है, प्रथम पद का अंतिम अक्षर अगर आपका स्वर रहता है और उसके बाद छ आता है तो दोनों के बीच में च का आगम हो जाता है। जैसे देखिए स्व प्लस छंद, यहाँ पे आधा व नहीं है पूरा व है, मतलब व के बाद अ की मात्रा लगी है, स्वर मिल रहा है। स्वर से आपका अगर छ जुड़ता है तो वो क्या हो जाता है, आधा च बन जाता है, स्वच्छंद। परिधन छेद, परिच्छेद, याद रखिएगा स्वर आपका आ जाए आ ई उ ऊ कुछ भी आ जाए, उसके पीछे अगर छ जुड़ा तो आपको आधा च डालना है। देखिए जैसे री धन न ऋण, प्र धन नाम प्रणाम, ओके। इसके अलावा तर धन अन तरण, ये आपका नया रूल हो जाएगा। री र श, री र श के बाद यदि कोई स्वर या व्यंजन आए और उसके बाद ना आए तो ना का ड़ हो जाता है, ध्यान रखिएगा। तो री धन न ऋण, प्र धन नाम प्रणाम, आपको बस केवल ये ध्यान रखना है री की मात्रा र की मात्रा या श लगा तो आपका क्या हो जाएगा, ना का बदलना ड़ में, ये दिखता है। तर धन अन तरण, भूष धन न भूषण, ये ध्यान रखना है। ऐसी यदि म किसी वर्ग का कोई व्यंजन आए तो म के स्थान पर उसी वर्ग का अंतिम वर्ण बन जाता है अनुस्वार, ये ध्यान रखिएगा। जैसे समधन गम क्या हो जाएगा, संगम। अहम धन कार अहंकार। एटलीस्ट इतना कोशिश करिएगा, कुछ नहीं आता सार्थक वर्ड खोजने की कोशिश करिए। सार्थक वर्ड के बाद एग्जाम्पल के हिसाब से आपको करना है, प्रैक्टिस करेगा जितना उतना अच्छे से क्लियर होते जाएगा। जैसे देखिएगा म के बाद यदि अंतस्थ व्यंजन या ऊष्म व्यंजन आएगा तो म के स्थान पर अनुस्वार हो जाएगा। जैसे समधन योग संयोग, समधन शय संशय, किम धन कर किंकर, ये सब व्यंजन संधि के एग्जाम्पल में आपको देखने को मिलेंगे। ऐसी यदि त के बाद श आए तो त को च बना दिया जाता है, ऐसी श जो है छ बन जाता है, याद रखिएगा। त के बाद श आता है तो त का च बन जाएगा और श का छ, तो कैसे हम लोग लिखेंगे, आधा च और पूरा छ, ये ध्यान रखिएगा। त के बाद श आना जरूरी है। जैसे देखिए उत धन श्वास क्या बन गया, उच्छ्वास, ये याद रखिएगा, ये एकदम एग्जाम्पल है, इंपॉर्टेंट वाला है ये। ऐसी यदि त के बाद ग ग ध ब भ य र व कोई स्वर आए तो त का द हो जाता है। जैसे देखिए त धन भ, तब यहाँ पे आ जाएगा आपका कैसे भ, इस तरीके से। जैसे सत धन भावना सद्भावना, त के बाद यदि ध आता है तो ध, सत धन धर्म सद्धर्म। ये एग्जाम्पल आप जितना हो सकता है प्रैक्टिस करिएगा। इन जनरल हम लोग कितने भी रूल पढ़ा दे, अभी तक ऐसा रहा है, और कई स्टूडेंट्स भी होते हैं रूल कई बार भूल जाता है इंसान, बट एग्जाम्पल याद रहते हैं। और हमको एग्जाम में क्या है, रूल के ऊपर अगर ध्यान देते हुए भी चलोगे, एग्जाम्पल आपको देखना है, जितने ज़्यादा हो सकते हैं एग्जाम्पल आप करिएगा। एग्जाम्पल के लिए मैंने आप लोगों को जैसे बताया था, स्कूल लेवल की जो भी ग्रामर आती है आप उसको फॉलो कर सकते हो, अगर आपको परचेज नहीं करना है कोई भी चीज़, या फिर एग्जाम के रिलेटेड एग्जाम की बहुत सारी बुक आपके अवेलेबल है, वहाँ से आप जितने ज़्यादा एग्जाम्पल हो सकते हो बना सकते हो, क्योंकि अल्टीमेटली जो बुक में एग्जाम्पल रहते हैं ना, उसी को आयोग कई बार सही मानता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग विसर्ग संधि की तरफ बढ़ेंगे। विसर्ग संधि में क्या है, आपका शुरुआत में प्रथम पद का जो आखिरी अक्षर रहेगा वो विसर्ग होगा, उसके साथ स्वर या व्यंजन मिलेंगे तो विसर्ग में परिवर्तन हो जाता है, इसी को हम लोग विसर्ग संधि कहते हैं। मतलब शुरुआत में आपको अह की मात्रा दिखेगी और उसके बाद आपका स्वर या व्यंजन हो सकता है। जैसे देखिएगा एग्जाम्पल देखते जाइएगा, इसके रूल आपको ध्यान रखने की उतनी आवश्यकता नहीं क्योंकि बहुत सारे रूल है। जैसे मनः धन अनुकूल क्या हो जाएगा, मनोकूल। कैसे, विसर्ग के बाद यदि अ आता है या किसी वर्ग का तीसरा चौथा या पांचवा अक्षर आता है, क ख को जोड़ देना पहला दूसरे को, उसके अलावा तीसरा चौथा पांचवा आता है, या फिर य ल व आए तो वो क्या हो जाता है, ओ। आ हो गया, तीसरा चौथा पांचवा वर्ण हो गया, या फिर य ल व हो गया तो आपका ओ हो जाएगा। जैसे मनः धन अनुकूल मनोकूल, अधः धन गति अधोगति, याद रखिएगा ये तीसरा वर्ण है, अधः धन गति अधोगति, ये ध्यान रखिएगा। यदि विसर्ग से पहले अ और आ को छोड़कर कोई भी स्वर हो, अ आ के अलावा कोई भी स्वर हो और उसके बाद में कोई स्वर हो और वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण हो, य र ल व ह ह हो, तो क्या आपका क्या बन जाएगा, र बन जाएगा। जैसे देखिएगा निधन आहार निराहार, निधन धन निर्धन, ये ध्यान रखने वाली बात है। ओके, चलिए ऐसी एग्जांपल करेंगे। विसर्ग से पहले यदि कोई स्वर होता है, बाद में च छ श हो तो विसर्ग का क्या हो जाता है, श। जैसे अह के बाद च, जैसे निह के बाद चल, निश्चल। ऐसी आइएगा आपका विसर्ग के बाद त या स हो तो आपका स बन जाता है, आधा स। ओके, जैसे देखिए त अह के बाद अगर त आता है तो क्या होता है वो देखते हैं।
जैसे नमः धन ते, नमस्ते, ये जो है आपका बनता है आधा स। कुछ कुछ रूल्स हैं, जो रूल्स है बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देना है, एग्जाम्पल की तरफ जाना, आराम से बनेगा। ओके, ये चीज ध्यान रखिएगा, मैं बार बार इस चीज पे प्रेशर दे रहा हूँ। चलो, ऐसी विसर्ग के पहले यदि ई या उ आए और बाद में क ख ट ठ प या फ आए या कोई वर्ण हो तो विसर्ग का श हो जाता है। जैसे देखिएगा, निधन कलंक, निष्कलंक, निधन फल, निष्फल। ओके, ऐसी विसर्ग के बाद यदि क ख आता है या प फ होता है तो विसर्ग में कोई परिवर्तन नहीं होता। जैसे देखिए अह के बाद जैसे कहा है अंतः प्लस करण, तो अंतःकरण, ये आपको देखने को मिलेगा। तो ये स्वर संधि और व्यंजन, इसके हम लोग बात कर रहे थे। स्वर हम लोग लास्ट क्लास में किए थे, व्यंजन कर लिए हम लोग, व्यंजन के साथ साथ विसर्ग कर लिए आज। ये व्यंजन और विसर्ग के कुछ रूल हैं, आपको जितना ज्यादा हो सके एग्जाम्पल पे फोकस करना है संधि पे। जितने आप एग्जाम्पल बनाओगे, जितना आप क्वेश्चन बनाओगे, उतना ज्यादा आपको मतलब क्या कहते हैं, एक तरीके से पॉजिटिविटी आएगी कि आप निकाल सकते हो। और एग्जाम में सीधा सीधा रूल रहता है। कई बार आपको अगर बोलेगा कि बताइए प्रकार कौन सा है, तो व्यंजन संधि या विसर्ग संधि में केवल देता है व्यंजन है कि विसर्ग है ये बताइए। स्वर में रहता है जिसको हम लोगों को करना रहता है। कभी ऐसे नहीं पूछा आज तक कि एक दिन का नियम लगा है कि एक पाँच का नियम लगा है, ये आपसे नहीं पूछा और वो उम्मीद भी नहीं कि वैसा क्वेश्चन आएगा। तो स्वर संधि, व्यंजन, विसर्ग, इसके एग्जाम्पल याद रखना है, रूल याद रखना है, स्वर में पूरे प्रकार वगैरह को अच्छे से देखना है। तो इतना था आज के लिए, अभी इसको ओवर करते हैं।